मेरे प्रिय मित्रों, सच की यह खूबी होती है कि मुंह पर ताला कितना ही लगा लो, वो बाहर निकल ही आता है। आप देख लीजिए, इधर भारत में Exit Poll के अनुमान आ रहे थे, उधर Pakistan के मुंह से सच्चाई निकल ही आई, वो भी कोर्ट के सामने। Pakistan के High Court के सामने उनकी सरकार ने कहा है कि Pak occupied Kashmir foreign land है। मतलब Pakistan का संविधान मानता है कि PoK उनका नहीं है। ये PoK अभी तो उन्होंने स्वीकार किया है कि वो भारत का हिस्सा है। वो दिन दूर नहीं है श्रीमान जब Pakistan, जी हाँ Pakistan थाली पर सजा के PoK भारत को सौंपेगा और Modi जी के चरण भी छुएगा। दोनों चीजें होंगी। बस बस हमने Modi जी का साथ देखना है और घर पर बैठकर तमाशा देखते रहना है। अब आपका कहना हो सकता है कि अरे यार देवेश, ये PoK की बात तो होती रहेगी, अभी मुनाफे वाली बात बता दो। तो मान्यवर, हमारा आपसे निवेदन है कि देखिए, Modi जी का पहला कार्यकाल, दूसरा कार्यकाल आपके हाथों से फिसल गया। खुद राहुल गांधी Share Market में आ चुके हैं, मुनाफा कमा रहे हैं। Modi जी की वजह से सबसे ज्यादा फायदा तो राहुल गांधी को होने वाला है कल और परसों। तो आपसे निवेदन है, अभी भी श्रीमंत कुछ नहीं बिगड़ा है। भले ही इन दो तीन दिनों में Share Market में अनाप शनाप उछाल आ जाए तो आप चढ़ चढ़ के मत खरीदिएगा। ये Share Market है, इसमें कुछ मिले अथवा ना मिले, मौके जरूर मिलेंगे। तो आगे जो गिरावटें आएंगी वो खरीदारी के मौके होंगी। गिरावटों के बाद अंततः Share Market को अगले चार पांच सालों में डबल तो बड़े आराम से होना है। हम तो कह रहे हैं शेयर छोड़ दीजिए, निफ्टी डबल हो जाएगा। और आपको लगे कि देवेश तुम्हारी औकात क्या है, तुम तो एक अदने से तुच्छ आदमी हो। तो ठीक है दोस्तों, हमारी तो कोई बिसात नहीं है आपके सामने, लेकिन रामदेव अग्रवाल साहब को तो बड़ा टीवी पर देखते हो आप, वो भी यही कह रहे हैं। हमारी बात आपने 2014 से नहीं मानी तो रामदेव अग्रवाल साहब की बात 2024 में मान के देख लीजिए। दूसरा, थोड़ा आपको संभल के भी रहना है। कारण यह है कि मीडिया में अनाप शनाप खबरें भी छप रही हैं। जैसे कि अब कहा जा रहा है कि Modi जी आएंगे तो वो चावल का एक्सपोर्ट चालू कर देंगे, गेहूं का एक्सपोर्ट चालू कर देंगे, ताकि दुनिया में खाद्य पदार्थों के दाम सस्ते हो जाएं। दोस्तों, ये जो विशेषज्ञ हैं वो Modi जी को आज तक समझे ही नहीं है। Modi जी वो काम कदापि नहीं करेंगे जिससे भारत में महंगाई बढ़े भारतीय कस्टमर्स को नुकसान पहुंचे। मतलब आपने उन शेयर्स में निवेश करना है जिनको Modi जी की नेशन फर्स्ट पॉलिसी से लाभ मिल रहा हो, जैसे कि पोर्ट्स हो गए, शिपिंग हो गया, डिफेंस हो गया, टेलीकॉम हो गया। उस पर भी फोकस रखिएगा। टेलीकॉम सेक्टर में एक स्टॉक है जो हम बार बार रिकमेंड करते हैं, वही सस्ता बचा है, बाकी सब तो सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ के पीई पर बिकते हैं। एफएमसीजी का हो गया, आईटी सेक्टर हो गया, इनमें आप रुझान रखिए। अब आपका कहना हो सकता है कि अरे यार देवेश, लगे हाथों एक दो शेयर्स के नाम भी बता दो। तो दोस्तों, मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे अपनी सेवा का एक मौका दीजिए, सुनहरा अवसर दीजिए। आपकी मदद करने से मुझे बड़ी प्रसन्नता होगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइए, ताकि Modi जी के तीसरे कार्यकाल से आपको जबरदस्त मुनाफा हो सके।